तो आल अमिच सा प्रेस कॉंफरेंस संबंदी रहा आश्य सिधा गया है उसने हमारे इतियास में एक अहम भूमी का निभाई है और इस एंगोल अंगरेजों से भारतियों के साथ सत्ता के हस्तान तरण का एक प्रतिक बना था इस गटना के अईतियासिक महत्व को जानने के बाद आप सभी को आस्चरिय होगा कितने सालों तक यह हमारे सामने क्यों नहीं आई जब इसकी जानकारी प्रदानमंत्री जी को मिली इस पर गहराई से विचार करने के बाद प्रदानमंत्री जी ने इसकी गहन जाच के आदेश दिये और फिर नेने लिया कि गवरोमई प्रसंग को दुरू तारे के समान परंपराओं के दुरू तारे के समान देश के सामने रखना चाहिए इसलिए हमारे नए संसत भवन के लोकारपण के दिन को चुना गया अब मैं थोड़ा इस गटना के बाद में आपको बताऊंगा 14 अगस्त 1947 की रात को लगबग 10 बचकर 45 मिनिट पर पंडित जवालाल जी के ने विशेश रूप से तमिल नाडू से आये हुए अधिनम से सेंगोल को स्विकार किया था उन्होंने इसे अंग्रेजों से भारत को सत्ता प्राप्त करने के प्रतीक के रूप में पूर्ण विधी विधान के साथ स्विकार किया था पंडित नहरू ने 14 अगस्त की राद को अपने निवास पर कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल स्विकार करकर सत्ता के हस्तान तरण की प्रक्रिया को एक प्रकार से पूरा किया था जिनमें स्री राजेंदर प्रसाद भी थे जो बाद में हमारे राष्ट्रपती बनें एक गटना क्यों और कैसे हुई हम सब जानते हैं कि सन 47 में भारत को आजादी देने का जब नेने हुआ तब लॉर्ड माउंट मेटन को एक प्रक्रिया को निर्वीग्न समाप्त करने के लिए भारत के वाईसरोय बना कर भीजा गया जब एक प्रक्रिया करने का समय आया तब लॉर्ड माउंट मेटन क्योंकि इंग्लेंड से आते थे इनको हमारी सांस्कूर्तिक और परंपरिक व्यवस्ताओं की जानकारी नहीं थी उन्होंने पंडित जवला नेरू जी को ये प्रस्थन किया कि ब्रिटीश से बारतियों के हाथ में सत्ता का हस्तानतरण के प्रतिक के रूप में कौन सा विशिष्ट परंपरागत समारों का आयोजन किया जाना चाहिए पंडित जी भी कनफ्यूस थे उन्होंने थोड़ा समय मांगा और कहा कि मैं साथियों से चर्चा करकर आपको इसके बारे में जानकारी दूँगा पंडित जवालाल नहरू जी ने चर्चा करने के लिए अपनी पसंगी बहुत अनुभवी स्वातंतरस्था सेनानी दार्शनिक भारतिय परंपराओ के जानकार इतियास के मर्मग्य ऐसे विद्वान सी राजगोपलाचारी पर नियुक्त की जिनको हम राजाजी के नाम से जानते हैं उन्होंने ए बात को राजाजी के सामने रखा राजाजी ने अनेक पुडाने ग्रंतों का अभ्याज कर अनेक प्रक्रियाओं को श्टड़ी करकर सामराज्यों के समय में सत्ता के हस्तानतरन की प्रक्रिया का एक सटीक इतियास रिखांकित करकर इस सेंगोल की प्रक्रिया को चिनहित किया और पंडीत नहरू को बताया कि हमारे यहां हमारी परंपरा में इस सेंगोल के माध्यम से सत्ता के हस्तानतरण की प्रक्रिया को अधिकृत किया गया है और इस प्रकार ये प्रक्रिया तय हुई और पंडीत नहरू ने पवित्र सेंगोल को तमिलनार के अधिनम से स्विकार करकर अंग्रेजों से भारतियों के हाथ में सत्ता के हस्तांतरन को आकार दिया वो ही स्विकार था जब पंडीत नहरू ने सेंगोल को स्विकार किया जब हम जिसको स्वतंतरता कहते हैं इसका सतिक स्थन था इस अनुष्टान का उदेश इस तत्थ का स्विकारी करण है कि भारत में विदेशी सासन भारत के लोगों के पास एक ऐसी अध्यात्मिक प्रक्रिया से आई जो प्राचिन और भारत की सुरुधर्ड परंपरा है पंडित नेरू ने इस अनुष्टान के संपादन के लिए दक्सिन के मठादी पती को स्विकार कर आगे चलें जिससे पता चलता है कि उनका उदेश भारत की भावात्मक एकता और आध्यात्मिक एकी करण का था सेंगोल के अर्थ और इतियास में थोड़े डिटेल में जाते हैं तो सेंगोल का अर्थ बड़ा गहरा है सेंगोल सब्द तमिल भासा के सिम्मई सब्द से बना गया है इसकी वित्पत्ति सिम्मई से आती है जिसका अर्थ और भाव निती परायनता से है या एक तामिल नाडु के प्रमुक धार्मिक मट के महनतो द्वारा इस एंगोल जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पर ये अभिमंत्रित है गंगा जल से उसको सिम्मई से आती है जिसका अर्थ और भाव निती परायनता से है या एक तामिल नाडु के प्रमुक धार्मिक मट के महनतो द्वारा इस एंगोल जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पर ये अभिमंत्रित है गंगा जल से उसको पवित्र किया गया है इस पर पवित्र नंदी अपने अटल द्रश्टी और स्थीर्ता के साथ विराजमान है औ हमारी अपनी भारतिय सब्यागड प्रथा का सब्थेताग्रत प्रथाका के एक अनुसरन करने के लिए इे प्रथा को बना दिया गया त। आप सभी जानते हैं चोला सामराज्य सद्यों से हमारे उप महतवीप में एक महतवपुन सामराज्य रहा जिसने 21 राजाओं ने बड़े लंबे अर्से तक 800 साल से ज्यादा समय तक इस देश के महतवपुन हिस्से पर साशन किया सबसे महतवपुन बात यह है कि संगोल जिसको प्राप्त होता है इसके पास से नयपुन और निश्पक्स साशन की अपेक्सा रखी जाती है और एक प्रकार से नयापून और निस्पक्स साशन करने का आदेश उसको मिलता है जिसे तामिल में आनाई कहते हैं और इस एंगोल को प्राप्त करने की घटना को आजादी के समय वीश्व भर के मीडिया ने इसका जिक्र भी किया है इस पर वृतांत भी प्रगट किये हैं टाइम मेगेजिन ने बहुत ज्यादा ग्राफिक्स के साथ इसको रिपोर्ट किया भारत के भी सभी अख़बारों ने इसको यतोचित सन्मान दिया था आप सेंगोल की वेबसाइट पर मीडिया रिपोर्ट की एक फिल्म भी बाद में देख सकते हैं 1947 अगस्त के बाद सेंगोल सबकी आँखों से ओजल हो गया इसको बुला दिया गया मगर एक विद्वान और पूजनिय सन्मान ये व्यक्ति ने इसको आजादी के 31 साल के बाद 15 अगस इठत्तर को परमाचारिय स्री चंद्र सेकर सरस्वती स्वामीगल ने अपने अनुयाई डॉक्टर बी आर सुब्रमनियम को सेंगोल भूतांत का वणन किया जिसको डॉक्टर सुब्रमनियम ने अपनी किताबों में उचीत स्थान देकर उल्लेखित किया है तमिल मिडिया ने भी परमाचारिय की चर्चा को प्रमुक्ता से जगे दी और उसे जिवीत रखा है हम सब परमाचारिय के इसके लिए खुतग्य है दिल्चस्पि की बाते हैं कि तामिलनाड सरकार ने भी इस भूमिका को गर्व के साथ प्रकासित किया है यह 2021-22 का HR&CE Policy Note जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उसमें दर्ज है इस पर पैराच 24 में इसकी प्रक्रिया को धंग के साथ वनित किया गया है हमारी सरकार का मानना है कि इस पवित्र सेंगोल को किसी संग्रारले में रखना अनूचित है सेंगोल की स्थापना के लिए संसद के भवन से अधिक उप्युक्त और पवित्र और उचीत स्थान कोई हो ही नहीं सकता इसलिए जब संसद भवन का देश को समर्पन होगा उसी दिन आदर्ण ये प्रदानमंती नरेंद्र मोदी जी बड़ी विनम्रता के साथ तमिलनार से आये हुए अधिनम से सेंगोल को स्विकार करेंगे और अत्यंत आदर पूर्वक मानिय लोकसभा के अध्यक्स के आसन के समीप सनमान के साथ इसको स्थपित करेंगे मैं मानता हूँ कि भारतिय परंपराओं से जूरने का एक वीरल और महान क्षण होगा नए भारत को हमारी परंपराओं के साथ हमारे इतियास के साथ और हमारे अध्यत्म के साथ उसी क्षण से एक नया अनुसंदान होगा सेंगोल की स्थापना 1947 की भावनाओं को फिर से एक बार अविस्मरनिय बनाएगी यह सेंगोल जो है असीम आसाएं अनन्त संभावनाएं और एक मजबूत स्वतंत्र और समरूद राष्टर के निर्मान का संकल्प है यह अमुरूत काल का प्रतिविम होगा जो भारत को अपने विश्व में यह थोचित स्थान गरहन के लिए गवरव साली क्षण का साक्सी बनेगा यह अईतियासिक योजना अधिनम के अध्यक्सों से विचार विमस करकर बनाई गई है यह सभी 20 अधिनम के अध्यक्स इस सुव अवसर पर उपस्थीत रहेंगे जो प्रधान मंत्री जी को सैंगोल अरपन करेंगे और इस पवित्र अनुष्टान की पुनस्मृति में अपना आसिरवात भी प्रधान करेंगे इसके लिए मैं उनके प्रती आभार व्यक्त करता हूँ और एक बहुत हर्थ की बात है कि 15-14 अगस 1947 की प्रक्रिया में जो स्वयम उपस्तित थे वो 96 साल के वुमिंडी बंगारू चेटी भी इस कारेक्रम में सम्मिलित होने वाले हैं उनका असिरवात भी इस कारेक्रम को मिलेगा यह गटना का दूरदर्शन वर्दी हुई लिंक से सभी मीडिया के माध्यमों से जीवन्त प्रसारण देज भर के दर्शकों के लिए नागरिकों के लिए भी होगा और अब हम एक डिटेल फिल्म एक पूरी प्रक्रिया पर सांस्कूतिक प्विभाग ने बनाई है इसको देखेंगे अगुस्ट ऑगुस्ट निट्रास प्रेसिदेंसे तमिलनाट a group of people were preparing for the trip of their lifetime they had been called to carry out an important mission to sanctify and legitimize the transfer of power from one ruler to another where were these people going? Delhi India was getting ready for its freedom to be rid of the British rulers after decades of people fighting for self-rule thousands arrested in action chasing one goal asati freedom the last viceroy Lord Mountbatten had a task to complete to hand over power to the Indians he had a simple query how should this moment of hand over be conducted a handshake would hardly do what is the symbolism that should be adopted for the moment? he posed this question to Pandit Jawaharlal Nehru a good question something that needed thought a puzzled Nehru turned to the veteran freedom fighter Shri S. Raja Gopalachari Rajaji, as he was popularly known, was from Tamil Nadu Nehru respected Rajaji's erudition and knowledge of Indic customs and civilization well read as he was, he found the answer in India's past in the Chola kingdom of Tamil Nadu one of India's oldest and longest continuous reigns the transfer of power from one Chola king to another was marked by the passing of the Senggul the staff of righteousness blessed by the high priest of the time invoking the blessings of Lord Shiva the Cholas being his ardent devotees worship continues in their thousand year old temples to this day Rajaji recommended that a similar ceremony and symbolism be followed Nehru accepted this Rajaji wasted no time in contacting the leading dharmic mutt or monastery the Thiruvah Vadudurai Aadhinam established over five centuries prior located in the heart of Chola land functioning to this day the then seer 20th Guru Maha Sannidhanam Srila Sri Ambalavana Desika Swami who was ailing at the time accepted the task he commissioned the making of the Senggul with famous jewelers Umidhi Bangaru in Madras on top of the Senggul was Nandi symbolizing strength, truth and righteousness recalling the making of the Senggul 96 year old Shri Bhomidi Atthi Rajaloo in Fire It was a round thing with a long Rod as a Writer झाल झाल